अगर किसी पर कोई FIR हो जाती है तो क्या उसको गवर्नमेंट जॉब नौकरी जो है मिलेगी या फिर नहीं मिलेगी, या फिर जो गवर्नमेंट नौकरी में ऑलरेडी हैं FIR होने के बाद उनकी जो नौकरी है क्या वो चली जाएगी, या फिर उनका आ, किसी व्यक्ति का विदेश जाने का कोई सपना है, चाहे वो घूमने के लिए, मौज मस्ती करने के लिए जाए या जॉब करने के लिए जाए या बिजनेस पर्पज़ से जाए, चाहे उनका पर्पज़ कोई भी हो, क्या चकनाचूर हो जाएगा FIR होने के बाद? पुलिस वेरिफिकेशन होगा या नहीं होगा, सारा कुछ आज हम इस वीडियो में बताने वाले हैं कि FIR से कैरियर और लाइफ पर क्या इफेक्ट पड़ सकते हैं। तो वीडियो को शुरू करने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है, क्योंकि ये टॉपिक बहुत ही महत्वपूर्ण है, ये एक ऐसी जानकारी है जो हर एक व्यक्ति को होना चाहिए, क्योंकि हर एक परिवार में कोई ना कोई बंदा ऐसा होता है जो किसी गवर्नमेंट नौकरी की तैयारी करता है या उसका सपना विदेश जाकर नौकरी करने का या मस्ती करने का या फिर व्यापार करने का या फिर वहाँ परमानेंट रहने का होता है। तो क्या FIR होने के बाद उसका जो सपना है वह टूट जाएगा, गवर्नमेंट नौकरी नहीं मिलेगी, इसका फिर सोल्यूशन क्या है, आज हम सब कुछ बताने वाले हैं इस वीडियो के माध्यम से। तो इस वीडियो को पूरा देखें, लास्ट तक देखें। अगर आप बीच में भगा भगा के देखेंगे तो आपको कोई भी जानकारी ऐसे सही से पता नहीं लगेगी। ये कंप्लीट वीडियो है, यूट्यूब पर आप सर्च करके देख चुके हैं या फिर आप देखेंगे तो आपको पता लग ही जाएगा। ये मैंने काफ़ी रिसर्च करने के बाद ये वीडियो मैं बना रहा हूँ। ये ऑडियो है लेकिन फिर भी आपको ये परफेक्ट नॉलेज देने वाली है। तो वीडियो को शुरू करने से पहले मेरी आपसे एक छोटी सी गुजारिश और है, अगर आपने हमारा यूट्यूब चैनल अभी भी सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं यहाँ पर ऐसी लीगल और इन्फॉर्मेटिव वीडियो लेकर के आता रहता हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। अगर कोई स्टूडेंट किसी गवर्नमेंट नौकरी की तैयारी कर रहा है और इस दौरान उस पर कोई FIR दर्ज हो जाती है, चाहे वो FIR फर्जी ही क्यों ना हो, जैसे जनरली अब क्या होता है, फैमिली डिस्प्यूट होते हैं तो उसकी वजह से भी कई सारे स्टूडेंटों के कैरियर जो हैं तबाह हो जाते हैं। फोर नाइन्टी एट ए यानी घरेलू हिंसा का जो मामला होता है, प्रताड़ना का, वो देवर जेठानी सास नंद सब पे लगा देते हैं, जनरल एलिगेशन वो सब पे लग, लगा दिए जाते हैं और FIR दर्ज हो जाती है। या फिर ऐसा होता है कि गाँव देहात में अक्सर हमें ये देखने को मिलता है कि कोई बंदा जो पढ़ने लिखने में ठीक ठाक है और उसकी किसी आस पास वालों से कोई कहा सुनी है तो वो बहाना देखता है उस बंदे को फंसाने के किसी मुकदमे में, ताकि उसका कैरियर आगे जो है खराब हो जाए। तो जरा जरा सी बात में उठा के वो थाने चल देते हैं, आपके खिलाफ FIR दर्ज करा देते हैं। फेक केस है, फेक एलिगेशन है, पुलिस वाले भी जानते हैं, लेकिन अब उसने ले दे के कहीं मेडिकल बनवा लिया, सर फाड़ लिया या कहीं भी अपनी चोट लगा ली, तो पुलिस भी इतनी ज़्यादा करप्ट है, मुझे कोई डर नहीं है इस वीडियो में कहने में, पुलिस बहुत ज़्यादा करप्ट है, वो भी पैसे ले दे के मेडिकल भी बन जाता है और आपके खिलाफ FIR भी हो जाती है और आपके खिलाफ चार्जशीट भी दर्ज हो जाती है। जी हाँ, आपके खिलाफ चार्जशीट भी दर्ज हो जाती है। तब इसमें एक स्टूडेंट है जो गवर्नमेंट नौकरी की तैयारी कर रहा है, उसकी लाइफ पे बहुत ज़्यादा इफेक्ट पड़ता है। मैं ये आपसे बात कह रहा हूँ, पॉजिटिव वे में आपसे बात कर रहा हूँ मैं, उसकी लाइफ पे इफेक्ट तो पड़ता ही पड़ता है। आप ये बात लिख के नोट डाउन कर लीजिए। कब नहीं पड़ेगा? अगर जो एलिगेशन उस पर लगाए गए हैं, FIR में जो एलिगेशन लगाए गए हैं वो इतने हीनियस क्राइम नहीं है, वो कोई जघन्य अपराध के नहीं है। जैसे छोटी मोटी कहा सुनी है किसी में हुई और उसने ईमानदारी से FIR दर्ज करा दी कि इसने मुझे गाली दी या उसने मुझे धक्का दिया या थप्पड़ मारा या गरेमान पकड़ा या हल्की फुल्की मारपीट हुई, तो ऐसे में 323, 504 वगैरह में FIR दर्ज हुई आपके खिलाफ। तब जिस डिपार्टमेंट की आप नौकरी कर रहे हैं आपका वेरिफिकेशन आएगा उसमें। जब आपने अप्लाई किया, आप पास आउट हुए, शॉर्ट लिस्ट हुए, उसके बाद आपका जो वेरिफिकेशन है वो आया वेरिफिकेशन होने के लिए थाने पे, तब आपको ईमानदारी से तो पहले तो उसके जो भी आपने जॉब में जो आपके ऑप्शन थे कि आपके खिलाफ FIR है या नहीं है, अगर है तो किस स्टेप पे, सारे चीज़ों को आपको फुल फुल ईमानदारी से करना है। पहली चीज़ तो ये, तो उसमें आपको सारी जानकारी देना है अगर आपके खिलाफ कोई FIR दर्ज हुई है। और जैसा कि मैंने अभी पहले बोला कि FIR ऐसे हल्के मामलों में है, 323, 504, 341 वगैरह के जो छोटे मोटे मामले हैं जिसमें सज़ा जो है तीन साल के अंडर अंडर ही है, तीन साल से ज़्यादा की नहीं है। तो ऐसे में डिपार्टमेंट जो है, चाहे वो एजुकेशन डिपार्टमेंट हो या कोई और डिपार्टमेंट हो जिसकी आप तैयारी कर रहे हैं, वो इस चीज़ को देखता है और आप मान के चलिए इस चीज़ का आपकी जॉब पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ता है। लेकिन जो डिफेंस सर्विसेज हैं, जैसे आर्मी की हो गई या पुलिस की हो गई, तो इसमें आपको कभी-कभी रिजेक्ट भी इस FIR के बेस पर कर दिया जाता है। लेकिन अब FIR का वर्जन क्या है वो महत्वपूर्ण है सबसे ज़्यादा, कि FIR में आपके खिलाफ किस तरीके के क्या एलिगेशन लगाए गए हैं, पहली चीज़ तो ये है। लेकिन अब ये जो स्टूडेंट हैं जो अभी गवर्नमेंट नौकरी की तैयारी कर रहे हैं, इस दौरान उस पर कोई FIR हो गई है, तब उनके पास ये तरीका है कि पहले तो जो अगर कोई आस पड़ोस का या रिश्तेदार है कोई, उसने आपके खिलाफ एलिगेशन लगाई है, तो भैया उसके पास जाइए, उससे आप जिस तरीके से भी रिक्वेस्ट कर सकते हैं करिए, चार रिश्तेदारों को और लगाइए, आसपास वालों को उन्हें मनाइए और कॉम्प्रोमाइज़ बेस पे उस केस को ख़त्म करवा दीजिए, हाउस करा के जैसे भी आप करवा सकें उस केस को ख़त्म करवा दीजिए। लेकिन अगर डिस्प्यूट किसी ऐसे बंदे के बीच में है जो उस चीज़ को आप नहीं कर सकते हैं, वो कॉम्प्रोमाइज़ करके उस केस को ख़त्म नहीं करवा सकता है और वो एलिगेशन फेक है और आपके पास एविडेंस है, तब तो आपको किसी की भी नौहरे पात करने की कोई ज़रूरत ही नहीं है। इसके लिए आप चार सौ बयासी सीआरपीसी के तहत हाई कोर्ट में याचिका दायर कर सकते हैं कि ये हम पे फर्जी एलिगेशन लगाया गया, FIR की गई है और हम इस तरीके से ये फला फला चीज़ की तैयारी कर रहे हैं। जो भी डिपार्टमेंट की आप तैयारी कर रहे हैं, जिस चीज़ की तैयारी कर रहे हैं, उसका भी आप उसमें हवाला दे सकते हैं। और कोई भी एविडेंस आपके पास ऐसा है जो मटेरियल एविडेंस है, सॉलिड एविडेंस है, तो आपकी FIR वो है रद्द हो जाएगी। और जहाँ तक मेरा सवाल ये है कि अगर वो FIR जो की गई है, चाहे किसी भी व्यक्ति द्वारा की गई है, आपका पड़ोसी है, रिश्तेदार है, यार है, प्यार है, कुछ भी है, प्यार भी कर देता है भाई FIR. आप किसी लड़की के साथ रिलेशनशिप में है और मनमुटाव कुछ ना कुछ हो गया, या फिर आप पीछे हट गए शादी से या वो हट गई, ऐसे जनरली होते हैं, या फिर आपको उसने बुला लिया कि हाँ हम घर से भाग चल रहे हैं, उसके बाद लिखा दिया भी मुझे ज़बरदस्ती ले गए, तो इस तरीके के भी कई सारे केस होते हैं। स्टूडेंट लाइफ में तो सबसे ज़्यादा डिस्प्यूट यही होते हैं, इसी वजह से लोगों के कैरियर ख़राब हो जाते हैं। तो ये जो है हीनियस क्राइम में आते हैं, तीन सौ तिरसठ, तीन सौ छियासठ, तीन सौ छिहत्तर और पॉस्को भी किसी किसी केस में लगी हुई होती है, क्योंकि जो इंटर और ग्रेजुएशन फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट होते हैं, माइनर होते हैं, बहुत से अठारह साल से कम के होते हैं, तो ऐसे में उनके ऊपर पॉस्को की भी लग जाती है। तो गंभीर प्रवृत्ति के अपराध हैं, तो इसमें हॉस्टाइल होकर के केस को ख़त्म किया जाता है। तो जो आप अगर किसी गवर्नमेंट नौकरी में अप्लाई करते हैं, आप उसको केस को छुड़वा भी लेते हैं, ख़त्म भी करवा लेते हैं, फिर भी उसके बाद भी उसका जो डिपार्टमेंट है आपका वो पूरी इंक्वायरी करवाता है कि इस केस को आपने किस तरीके से जो है ख़त्म करवाया है। लेकिन अगर आपका वो केस ख़त्म हो चुका है, आप उसको निपटवा चुके हैं, तब आपकी जॉब पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। लेकिन अभी आप तैयारी कर रहे हैं और आपके खिलाफ इस तरीके के हीनियस क्राइम की FIR दर्ज है प्रेजेंट टाइम में, आपने बेल भी करवा ली है, तो आपको गवर्नमेंट जॉब हंड्रेड परसेंट नहीं मिलने वाली है। आप ये लिख के रख लीजिए, जब तक उसका आप निस्तारण नहीं करवाते हैं तब। अगर कोई मामला ऐसा है जो चार साल पाँच साल का अपराध उसमें बनता है, जैसे तीन सौ चौबीस हो गई, तीन सौ पच्चीस हो गई, या चार सौ बावन का भी अगर एलिगेशन है, पाँच सौ छः का भी एलिगेशन है आईपीसी का, तब आप इस स्थिति के अंदर आप जो अगर वो रिजेक्ट करता है जॉब को डिपार्टमेंट चाहे कोई भी हो, तब उसके लिए आप न्यायालय की शरण में जा सकते हैं, उच्च न्यायालय की शरण में जा सकते हैं और उसके लिए स्पेशली ऑर्डर भी आप करवा सकते हैं। लेकिन ऑर्डर आपका तभी होगा जब उस FIR का वर्जन देखा जाएगा कि FIR किस बेस पे आपकी की गई है, क्या कहानी है पूरे केस की, तब होगा। तो ये तो बात रही आपकी, अगर आप गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हैं तो क्या आपको गवर्नमेंट नौकरी मिलेगी नहीं मिलेगी। जैसा कि मैंने आपको बताया डिटेल में, अब मैं आपको शॉर्ट में एक बार फिर बता रहा हूँ। अगर आप गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हैं, आपके खिलाफ कोई FIR तीन साल से जिसमें कम की सजा है, तीन साल के अंदर अंदर सजा है, तब उसमें इतना ज़्यादा कुछ इफेक्ट पड़ता नहीं है, आपको गवर्नमेंट जॉब जो है मिल जाती है। लेकिन पुलिस और जो इंडियन आर्मी वगैरह की वैकेंसी है इसमें आपको दिक्कत आ सकती है। बाकी जो और जनरल जॉब्स हैं उसमें आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी, वो एक्सेप्ट कर लेते हैं। सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट की कई सारी इसमें गाइडलाइंस भी जारी की जा चुकी हैं। और अगर आपके खिलाफ कोई हीनियस क्राइम की FIR दर्ज है, तीन सौ छिहत्तर, तीन सौ तिरसठ या चार सौ बीस, कोई बड़ा आपने फ्रॉड वगैरह किया है इस तरीके का, तब आपको गवर्नमेंट जॉब मिलने के चांसेस ज़ीरो के बराबर हैं, ना के बराबर हैं, जब तक आप उसका निस्तारण नहीं करवा लेते हैं FIR का, FIR का उसके बाद केस का। तो ये तो ये बात रहेगी इसकी कि जॉब की जो तैयारी कर रहे हैं वो। और दूसरा ये कि अगर कोई बंदा गवर्नमेंट जॉब में ऑलरेडी है, अगर कोई बंदा गवर्नमेंट जॉब में ऑलरेडी है और उसके खिलाफ कोई FIR दर्ज हो जाती है, अगर कोई FIR उसके खिलाफ दर्ज हो जाती है, उसमें अगर वो गिरफ्तार हो जाता है, तब उसका जो सस्पेंशन है, जो सस्पेंड उसको हंड्रेड परसेंट डिपार्टमेंट कर सकता है, क्योंकि जब वो गिरफ्तार हो गया, उसको मजिस्ट्रेट के सामने खड़ा कर दिया लाके, उसको बेल नहीं मिली तो वो जेल चला गया, ड्यूटी पर नहीं जा पाएगा, तो इसलिए उस पर जांच बिठा दी जाती है डिपार्टमेंटल और उसको उस, उस कुछ समय के लिए सस्पेंड कर दिया जाता है। लेकिन अभी सर्वोच्च न्यायालय की एक इस पे भी रूलिंग आ चुकी है, अगर उस केस का जो ट्रायल है वो नब्बे दिन के अंदर शुरू नहीं होता है तब तो ऐसे वो सस्पेंशन को चैलेंज कर सकता है और उसको दोबारा से ज्वाइन कर सकता है जॉब को बेल मिलने के बाद, क्योंकि अगर वो नब्बे दिन में उसका ट्रायल शुरू नहीं हुआ तो बेल के लिए भी वो राइटफुली कोर्ट से कह सकता है, उस कोर्ट उसको बेल भी दे देगा और जो है उसकी जॉब भी मिल जाएगी। तो ये तो ये मामला रहा। और अगर उसको गिरफ्तार नहीं किया, FIR छोटे मोटे किसी मामले में दर्ज है, तब उसकी जॉब नहीं जाएगी, उसको नोटिस कर सकता है उसका जो डिपार्टमेंट है। आप स्पष्टीकरण उसमें दे सकते हैं कि क्या मामला था क्या नहीं था। अगर आप गिरफ्तार हो गए तब आपकी जॉब जो है चली जाएगी। अगर आपको सजा हो गई या किसी हीनियस क्राइम में आपके खिलाफ इंक्वायरी चल रही है तब आप वो परमानेंटली वो आपको बर्खास्त कर सकते हैं नौकरी से, जॉब से, जो आप प्रेजेंट टाइम में कर रहे हैं वो। अब दो बातें हमें पता लगी। अब तीसरी बात जो महत्वपूर्ण है उन लोगों के लिए जो अभी विदेश जाने की तैयारी कर रहे हैं, अमेरिका, स्विट्जरलैंड, कहीं भी, चाहे वो घूमने के लिए जाएं या फिर जॉब के लिए जाएं या बिजनेस के लिए कोई मीटिंग अटेंड करने के लिए जाएं, तो पासपोर्ट के लिए उन्होंने अभी अप्लाई किया है, उनका पासपोर्ट आज तक बना नहीं है और इस बीच उनके खिलाफ FIR है। तो इसमें भी यही सेम रूल लागू होते हैं कि अगर उसके खिलाफ कुछ FIR ऐसी है जो सीरियस क्राइम की है, तब उसमें जो पासपोर्ट अथॉरिटी है उसको पासपोर्ट देने से जो है मना कर सकती है। लेकिन अगर पासपोर्ट अथॉरिटी ने मना कर दिया है, आपको क्या करना है इसमें, आपके पास बचने का तरीका क्या है? अगर पासपोर्ट अथॉरिटी अथॉरिटी ने आपको पासपोर्ट देने से मना कर दिया है, आपके खिलाफ तीन सौ तिरसठ, तीन सौ छियासठ या कोई और जघन्य अपराध की FIR दर्ज है, तभी मना करेगा वो। तीन सौ तेईस, पाँच सौ चार वगैरह छोटे मामले हैं, इसमें पासपोर्ट अधिकारी जो है वो आपको FIR होने पर पासपोर्ट देने से मना नहीं कर सकता, कर ही नहीं सकता। लेकिन एक शर्त है, आपके खिलाफ अगर कोई FIR छोटे मोटे मामले की है तो उसका डिटेल आपको देना जरूरी है।
पासपोर्ट अप्लाई करते वक्त। और उसके आपको डॉक्यूमेंट भी लगाने, FIR की सर्टिफाइड कॉपी लगानी है, अगर चार्ज उसमें बन चुका है तो चार्ज की कॉपी लगानी है, चार्ज फ्रेमिंग की, चार्जशीट की आपको कॉपी लगानी है। सारे डॉक्यूमेंट जो है विजिट के टाइम आपको वहाँ पेश भी करने हैं। अब पुलिस वेरिफिकेशन आएगा तो उसमें भी आप आ, का जो है क्लियर हो जाएगा, कोई अटकेगा नहीं आपका, उसमें आपका पासपोर्ट बन जाएगा। लेकिन जब बात आती है किसी हीनियस क्राइम की, जघन्य अपराध की, तब उसमें पासपोर्ट अथॉरिटी है जो आपसे मना कर सकता है। तो इसके लिए आप जो है, जो आपका जो ट्रायल कोर्ट है, आप ट्रायल कोर्ट के अंदर एक एप्लीकेशन दे करके कोर्ट से परमिशन मांग सकते हैं। और कोर्ट ऐसे मामलों में जो जिसमें ट्रायल अभी जो है फास्टली नहीं चल रहा है, तो उसमें कोर्ट आपको विदेश भेजने के लिए परमिशन दे देता है। हंड्रेड परसेंट भी आप इस चीज़ को मान सकते हैं। लेकिन अब आप अगर किसी लंबे टाइम के लिए कहीं जा रहे हैं बाहर और ट्रायल आपका चल रहा है, तब ऐसी स्थिति के अंदर आपको कोर्ट परमिट नहीं करेगा, क्योंकि आप वहाँ से बार बार नहीं आ सकते। तो इसके लिए तो आप जा नहीं सकते कि लंबे समय के लिए, दो साल तीन साल के लिए आप कहीं का वीज़ा बनवाएं और आप वहाँ चले आएँ। तो ऐसी स्थिति के अंदर ये पॉसिबल नहीं है जब तक ट्रायल, क्योंकि उसमें एक महीना, दो महीना, तीन महीने का तो आपको कोर्ट समय दे देता है, छः महीने का भी समय दे देता है, लेकिन इससे ज़्यादा का आपको समय जो है कोर्ट नहीं देता है। तो कुल मिलाकर इसका जो निष्कर्ष ये है कि एक जो FIR है और जो क्रिमिनल केस है उसका जो इफेक्ट है लाइफ पर और पर्सनल लाइफ और प्रोफेशनल लाइफ दोनों पर बहुत ज़्यादा पड़ता है। तो उम्मीद यही करिए कि हमारी किसी से ना लड़ाई हो, भिड़ाई हो, कुछ नहीं हो। अब कोई भी बंदा जो है अगर टसन में आपसे कुछ आके कह भी देता है तो आप उसके दो चार मार देते हो, हाथ पेल देते हो, तो उसका आपको फ़ायदा क्या निकलता है? कोई फ़ायदा नहीं है। बंदे ने कुछ कहा सुनी की आपसे, आपने उसको पेल दिया, अब वो गया, उसने घर पहुंचा, घर उसने सर फाड़ा अपना, हाथ तोड़ा या बीबी के कपड़े फाड़ दिए, बहन के कपड़े फाड़ दिए, बोला लेके पहुंच गया थाने और लिखा दी तीन सौ चौवन, तीन सौ तेईस, पाँच सौ चार, पाँच सौ छः, चार सौ बावन की FIR. अब झेलो ज़िंदगी भर तक। तो आप अपने आप को थोड़ा सा कंट्रोल करके भी लाइफ को जी सकते हैं, क्योंकि कुछ लोग ऐसे होते हैं वो आपकी छोटी छोटी गलती को नोटिस करते हैं और ये फोकस रखते हैं आप पे कि आप कुछ बड़ा ना कर दें, तो आपकी टांग पीछे से जो है खींचने का काम करते हैं। अगर आप पढ़ने लिखने वाले बंदे हैं, आपका सपना है कि कोई जॉब करने का, विदेश जाकर नौकरी करने का, तो I suggest you, मैं तो यही कहूँगा कि ऐसे फालतू के रफड़ों से दूर रहिए। अगर आपके आसपास पड़ोस में विवाद ज़्यादा होते हैं, घर में कहासुनी ज़्यादा होती है, तो वहाँ रहना ही कुछ समय के लिए छोड़ दीजिए तो ही ज़्यादा बेहतर है, अगर आप अपनी लाइफ को सही तरीके से जो है इस्टेब्लिश करना चाहते हैं तो। आई होप कि आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अगर आपको इसमें कोई कमी लगी है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में जो है बेझिझक बता सकते हैं कि भाई आपने इस टॉपिक पे कोई डिस्कशन नहीं किया है। मैं नेक्स्ट वीडियो भी अपडेट इसमें बना दूंगा अगर आ, मुझे लगा कि हाँ ऐसा कुछ छूट गया है। आप अगर पर्सनल अपने मैटर पे, क्योंकि जैसा कि मैंने वीडियो में बताया, हर मैटर का, हर FIR का, हर केस का वर्जन अलग होता है, उसका कहानी अलग होती है।
हेलो।
आप डिस्कशन करने वाले हैं मुझसे तो आप मुझे कॉल भी कर सकते हैं इसके लिए, लेकिन आपको छोटी सी फीस पे करना पड़ेगी, थ्री हंड्रेड रुपीज़, तीन सौ रुपये मात्र फीस में आप मुझसे अपने केस में डिस्कशन कर सकते हैं।
अरे कैसी में लगा रही है हर में लग रही है उसकी मम्मी
चैनल डिस्क्रिप्शन में नंबर दिया गया है और डिस्प्ले पर भी शो होता होगा।
ना हाथों में लगवाएँगे पैरों में लगवाएँगे।
इस वीडियो को आप अपने दोस्तों के साथ, रिश्तेदारों के साथ, यार प्यार के साथ भी डिस्कस कर सकते हैं, क्योंकि वीडियो इन्फॉर्मेटिव है, हर किसी की लाइफ से जुड़ी हुई जानकारी है।
अरे एक आध घंटा लग जाएगा हमें।
तो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you watching this video.